Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई 11 इंच है और कपड़े की चौड़ाई एक साइड से 12 इंच है। तो आपको इसका डबल लेना है क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड किया है। अब हम बीच में से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे, फिर इसे हम ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हम इस लाइन की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने एक साथ दो कपड़े में हाफ गोल शेप के पैटर्न में ऐसे कटिंग की है। अब हम एक कपड़े को साइड में रखेंगे और उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इस कपड़े की चौड़ाई हमने दो इंच ली है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें यहाँ पर लगाना है और जिस शेप में हमने डिज़ाइन की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। यहाँ किनारे के साइड से हल्का हल्का कपड़े को कट करना है। अब हम कपड़े को फोल्ड करके यहाँ से इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक साइज में होना चाहिए, कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए। ये देखिए, कपड़े को फोल्ड करके हमने सिलाई चला ली है। अब हम यहाँ से धागे को और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। जो हमारा दूसरा हाफ गोल शेप का कटिंग है, उसमें भी हमें ऐसी चौड़ी पट्टी बना लेनी है। दोनों कपड़ों में चौड़ी पट्टी बनाने के बाद ये देखिए, दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करके किनारे की साइड से सिलाई चला देनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बीच में से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। ये देखिए, इसे अच्छे से बीच में से फोल्ड कर लेंगे। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब जो भी आपके आस्तीन का साइज है, वो साइज नापते हुए आस्तीन के शेप में हमें कपड़े के ऊपर कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने आस्तीन के शेप में कपड़े के ऊपर कटिंग कर ली है। यहाँ पर हल्का सा सिलाई चला लेंगे। अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई हमने दो इंच ली है। इस कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चलाते हुए एक लंबी सी चौड़ी पट्टी तैयार कर लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस चौड़ी पट्टी की कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए हमें साढ़े चार इंच की लंबाई नापनी है। ये देखिए, साढ़े चार इंच की लंबाई नापकर यहाँ से चौड़ी पट्टी को कट करेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी ढेर सारी कटिंग कर लेनी है। अब हम एक कागज़ लेंगे। कागज़ के ऊपर हमें सारे चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाना है। एक के बाद एक ऐसे लगाकर इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे।
अब हम धागे को कट करेंगे और चौड़ी पट्टी के किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। दोनों साइड में हमें सिलाई चला लेनी है चौड़ी पट्टी के ऊपर। अब हमें लंबा सा डोरी लेना है तो हमने दो डोरी लिया है। डोरी को यहाँ पर ऐसे लगाना है और दोनों साइड से फोल्ड करके इसके बीच में सिलाई चला लेनी है। इस तरीके से डोरी की इस डिज़ाइन को आप इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन को आस्तीन के डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए दोनों डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चलाएँगे। सिलाई की स्टार्टिंग हम यहाँ से ऐसे करेंगे। ये देखिए, जिस शेप में हमारा चौड़ी पट्टी का डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में सिलाई चलानी है। अब हम धागे को कट करेंगे और यहाँ से चौड़ी पट्टी के ऊपर सिलाई चला लेंगे। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें दो कलर का लंबा सा कपड़ा लेना है। दोनों कपड़े की चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। दोनों कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करके इसके किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला देनी है। अब हम कपड़े को सीधा करेंगे। ये देखिए, सीधा करके बीच में से फोल्ड करेंगे और किनारे की साइड से सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, दूसरे कलर का हल्का सा कपड़ा किनारे की साइड में दिखना चाहिए। अब हम साढ़े तीन इंच की लंबाई नापकर यहाँ से कपड़े को कट करेंगे। सेम साइज का हमें ऐसी सात आठ चौड़ी पट्टी की कटिंग कर लेनी है। अब देखिए, दोनों साइड से हम चौड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारे चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके आपको ऐसी डिज़ाइन बना लेनी है। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम सारे डिज़ाइन को अलग करते हुए यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब इन सारे डिज़ाइन को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करके आपको इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब हम किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई हमने दो इंच ली है। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चलाकर एक लंबी सी चौड़ी पट्टी तैयार कर लेनी है।
चौड़ी पट्टी तैयार करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो हमें ढाई इंच की लंबाई नापकर चौड़ी पट्टी को कट कर लेना है। सेम साइज़ का हमने ऐसी ढेर सारी कटिंग कर ली है। डिज़ाइन के बीच बीच में हमें चौड़ी पट्टी को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, सारे चौड़ी पट्टी को डिज़ाइन के बीच बीच में हमने लगा लिया है। अब हम किनारे के साइड से एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट कर लेंगे। अब हम इस डिज़ाइन को आस्तीन के डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। सबसे पहले हमें आस्तीन के डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी को लगाना है। ढाई इंच लंबा हम एक कपड़ा लेंगे। इस कपड़े को हम यहाँ पर ऐसे लगाकर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, ऐसे फोल्ड करके सीधी सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए। अब हम आस्तीन के कपड़े में ये जो हमारा ये वाला डिज़ाइन है, इसे यहाँ पर ऐसे लगाकर सीधी सिलाई चला लेंगे। दोनों डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेंगे। डिज़ाइन में हमें सुई धागा की मदद से मोती को लगाना है डोरी की डिज़ाइन में, और यहाँ देखिए नीचे की साइड में भी मोती लगा लेंगे। डिज़ाइन के पीछे के साइड से हमें कागज़ को निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। Thanks for watching.